Kendra legal services centre in Jammu Kashmir. आपको बताना है जम्मू कश्मीर में विधिक सेवा केंद्र को इनमें से किसने इनॉग्रेट किया। ऑप्शंस है मनोज सिन्हा, पंकज मित्तल, बसीर खान या फिर फारूक खान। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट बी पंकज मित्तल। और पंकज मित्तल ने इसको थर्ड जून को इनॉग्रेट किया था जम्मू कश्मीर के हाई कोर्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which UT has become first UT in India to provide educational tablets to school children during COVID 19। आपको बताना है इंडिया की पहली यूटी का नाम जिसने कोविड 19 पेंडेमिक के दौरान अपने बच्चों को एजुकेशनल टैबलेट्स दिए। ऑप्शन है आपके पास जम्मू कश्मीर, लद्दाख, अंडमान एंड निकोबार या फिर नन ऑफ these. तो इसका जो सही आंसर है वो है पार्ट बी यानी लद्दाख। जी हाँ दोस्तों, लद्दाख ने स्कूली बच्चों में टैबलेट प्रोवाइड करने के लिए एक स्कीम चलाई और इस स्कीम का नाम था यून टैब। और इस स्कीम में तकरीबन 12,300 टैबलेट्स स्कूली बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट किए गए, जो कि सिक्स से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बच्चे थे। और दोस्तों यहाँ पर यह भी याद रखें कि इस स्कीम को यानी you tab scheme को लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर आर के माथुर ने लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है Jammu and Kashmir government signed an memorandum of understanding with which airlines for transportation of perishable products across India recently. आपको बताना है रिसेंटली यानी जून में जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने किस एयरलाइंस के साथ एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया। पेरिशेबल प्रोडक्ट्स यानी वो प्रोडक्ट्स जो जल्दी जल्दी खराब हो जाते हैं उनको इंडिया के मुख्तलिफ शहरों में ले जाने के लिए। ऑप्शन है आपके पास Go Airlines, Indian Airlines, Kingfisher या फिर जेट एयरलाइंस। इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट ए यानी गो एयरलाइंस के साथ ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है in NITI Aayog S D G India index 2020-21 Jammu and Kashmir UT graduated to which category. आपको बताना है नीति आयोग का जो S D G India index साल 2020-21 के लिए रिलीज किया गया उसमें जम्मू कश्मीर यूटी किस कैटेगरी में आई। ऑप्शन है आपके पास ये एस्पायरेंट्स कैटेगरी में आई, ये परफॉर्मेंस की कैटेगरी में आई, ये फिर फ्रंट रनर्स की कैटेगरी में आई या फिर ये अचीवर्स की कैटेगरी में आई।
इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, फ्रंट रनर्स की कैटेगरी में। और इसी तरह जम्मू कश्मीर के अलावा लद्दाख भी इस कैटेगरी में आई और इनका जो स्कोर रहता है वो है 65 से लेकर 99 के दरमियान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which village of Jammu and Kashmir has become first village in India to record 100% vaccination against COVID-19? आपको बताना है जम्मू कश्मीर का गांव जो इंडिया का पहला गांव बना जहां पर 100% वैक्सीनेशन जो है रिकॉर्ड किया गया। ऑप्शन है आपके पास वियान, पलहालन, राजपुर या फिर काजियाबाद। इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट ए यानी वीएन। वीएन जो है ये डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा का एक गांव है जो इंडिया का पहला गांव बना जहां पर 100% वैक्सीनेशन लोगों में किया गया जिनकी एज 18 साल से ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the boy from Srinagar, Jammu and Kashmir who created world record by identifying flags, countries, capitals and currencies of 195 countries. आपको बताना है जम्मू कश्मीर श्रीनगर से उस लड़के का नाम जिसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया फ्लैग्स, कंट्रीज, कैपिटल और करेंसीज को पहचान कर एक सौ, आ, जो पचानवे मुल्क हैं उनके। तो ऑप्शन है आपके पास कलीम अहमद, आबिद तेली, अब्दुल अलीम या फिर उजैर फयाज। इसका सही आंसर रहेगा अब्दुल अलीम। और दोस्तों याद रखें कि अब्दुल अलीम ने 195 कंट्रीज के फ्लैग्स, मुल्कों के नाम, कैपिटल्स, करेंसीज जो हैं सिर्फ 9.26 मिनट्स में बताए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jammu and Kashmir has signed historic memorandum of understanding with which of the following organization for economic reforms in J&K UT? आपको बताना है जम्मू कश्मीर यूटी में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को लाने के लिए जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ हाल ही में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया था। ऑप्शंस हैं डीआरडीओ, पार्क, आरबीआई या फिर नीति आयोग। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट बी, पार्क, यानी पॉलिसी एडवोकेसी रिसर्च सेंटर के साथ जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने नाइन्थ जून को एक historic memorandum of understanding sign किया था और इसके तहत जम्मू कश्मीर में बहुत सारी इन्वेस्टमेंट करने का, का जो पॉलिसी है वो बनाया गया, जिससे जॉब क्रिएशन होगी और फार्मर्स की जो इनकम है उसको इंक्रीज करने के प्लान थे। बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ को ज़्यादा ग्रो करने के लिए यहाँ पर इसमें जो है इकदामात उठाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who inaugurated 500 bed Covid hospital established by Defence Research and Development Organisation DRDO at Khunmu. आपको बताना है जम्मू कश्मीर के खुनमू में किसने इनॉग्रेट किया 500 बेड का कोविड हॉस्पिटल। ऑप्शंस हैं DC Mohammad Ejaz, adviser Basir Khan, LG Manoj Sinha या फिर सीजे पंकज मित्तल। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने खुनमू में 500 बेड का जो कोविड हॉस्पिटल है उसका इनॉग्रेशन किया गया, किया था और इसमें 375 जो बेड्स हैं वो कोविड पेशेंट्स के लिए अवेलेबल रहेंगे। इसके अलावा 125 आईसीयू बेड्स अवेलेबल रहेंगे और इसके अलावा 24 जो आवर्स है ऑक्सीजन कनेक्टिविटी सर्विस भी इसमें रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Jammu and Kashmir administration is planning to set up India's best mythological theme park near which famous site. आपको बताना है जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट एक बहुत ही ज़बरदस्त मिथोलॉजिकल थीम पार्क बनाने जा रही है जम्मू कश्मीर में। आपको बताना है किस साइट के करीब ये थीम पार्क को बनाया जाएगा। ऑप्शंस हैं आपके पास दरगाह हजरत बल श्रीनगर, माता वैष्णो देवी, बाबा ऋषि गुलमर्ग या फिर रघुनाथ टेम्पल। इसका जो सही आंसर है वो है पार्ट बी, माता वैष्णो देवी। दोस्तों याद रखें कि जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट जो है ये प्लान कर रही है कि माता वैष्णो देवी जो टेम्पल है जो कि रियासी डिस्ट्रिक्ट में आता है, इसके करीब ही एक दुनिया की सबसे बेस्ट मिथोलॉजिकल थीम पार्क बनाई जाएगी और फिर जो माता वैष्णो देवी के दर्शन करने आएंगे और फिर वो इस पार्क में भी जो है अपनी एक्टिविटीज कर सकते हैं, जिससे इनको और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the only university in the UT of Jammu and Kashmir to figure in the top 2000 universities world ranking list 2021-22। आपको बताना है जम्मू कश्मीर से इकलौती यूनिवर्सिटी का नाम जिसने यूनिवर्सिटीज वर्ल्ड रैंकिंग लिस्ट 2020-21 में अपनी जगह बनाई टॉप 2000 यूनिवर्सिटीज में। ऑप्शंस हैं University of Kashmir, University of Jammu, Central Sanskrit University या फिर श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी।
इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी है ये यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू। और दोस्तों याद रखें कि इस लिस्ट में इस जम्मू यूनिवर्सिटी की जो रैंक है वो 1682 सेकंड रही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Lieutenant Governor of Jammu and Kashmir received which book from cricketer Suresh Raina recently? आपको बताना है जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने मशहूर क्रिकेटर सुरेश रैना से हाल ही में एक उनकी किताब रिसीव की। आपको बताना है किताब का नाम। ऑप्शंस हैं J&K cricket, believe, not out hundred या फिर माई क्रिकेट जर्नी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट बी यानी बिलीव। और ये जो बिलीव है इसका पूरा नाम है believe what life and cricket taught me और ये सुरेश रैना की ऑटोबायोग्राफी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Akshay Kumar donated rupees 1 crore for a school in which village of district Bandipora of Jammu Kashmir? आपको बताना है अक्षय कुमार जिन्होंने हाल ही में डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा का दौरा किया जम्मू कश्मीर के, उन्होंने यहाँ पर 1 करोड़ रुपए एक स्कूल के लिए दिए। आपको बताना है ये स्कूल किस गांव में है जिसके लिए उन्होंने 1 करोड़ रुपए दिए। ऑप्शंस हैं तुलेल, वयान, उरी या फिर क्रालहार। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट ए तुलेल। दोस्तों याद रखें कि तुलेल में इस स्कूल का नाम अब हरि ओम स्कूल जो है वो रखा जाएगा। हरि ओम अक्षय कुमार के फादर का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to promote film tourism in Jammu and Kashmir the J&K UT government to launch which policy? आपको बताना है जम्मू कश्मीर में फिल्म टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए जेके गवर्नमेंट ने कौन सी पॉलिसी को लॉन्च करने का अनाउंसमेंट किया था जून में। तो ऑप्शंस हैं आपके पास J&K film policy, J&K youth policy, J&K talent policy या फिर J&K new जेन पॉलिसी। इसका सही आंसर रहेगा part A J&K film policy और इस पॉलिसी को फिर अगस्त मंथ में लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the annual Mela Kheer Bhawani festival was celebrated on 18th June. The famous Kheer Bhawani temple is located in which village of Jammu and Kashmir? आपको बताना है मेला खीर भवानी जो फेस्टिवल होता है उसको 18 जून को मनाया गया। आपको बताना है खीर भवानी टेंपल जम्मू कश्मीर के किस गांव में है, गांव का नाम बताना है। ऑप्शंस हैं गुडवानी, कुलगांव, वटला, बांडीपोरा, तुलमुला, गांदरबल या फिर सोपोर बारामूला। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, तुलमुला गांदरबल में है खीर भवानी टेम्पल। और दोस्तों याद रखें कि मेला खीर भवानी गॉडेस रंगिया देवी से ताल्लुक रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the first women fighter pilot in IAF from district Rajouri of Jammu and Kashmir? आपको बताना है जम्मू कश्मीर के राजौरी डिस्ट्रिक्ट से कौन पहली महिला फाइटर पायलट बनी आईएएफ में। ऑप्शन है आपके पास दिशा मीर, माविया सुदन, कविता कुमारी या फिर मलिका डोगरा। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, माविया सुदन जम्मू कश्मीर के राजौरी डिस्ट्रिक्ट से पहली महिला फाइटर पायलट बनी आईएएफ में। दोस्तों यहाँ पर आप ये भी याद रखें कि मावी, माविया सुदन का ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट राजौरी के लंबेरी गांव से है और माविया सुदन आईएएफ में ट्वेल्थ विमेन ऑफिसर बनी और डिस्ट्रिक्ट राजौरी की पहली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which district of Jammu and Kashmir has launched Project Boond, a water conservation campaign under Jal Shakti Abhiyan? आपको बताना है जम्मू कश्मीर के किस डिस्ट्रिक्ट ने हाल ही में प्रोजेक्ट बूंद को लॉन्च किया जो कि एक वाटर कंजर्वेशन प्रोजेक्ट है और इसको जल शक्ति अभियान के अंडर लॉन्च किया गया। ऑप्शन है आपके पास बारामूला, जम्मू, अनंतनाग या फिर डोडा। तो इसका जो सही आंसर है जम्मू डिस्ट्रिक्ट ने प्रोजेक्ट बूंद को लॉन्च किया और इसके लिए 50 करोड़ रुपए जो है वो अप्रूव किए गए और ये एक वाटर कंजर्वेशन प्रोजेक्ट है जिसका थीम है catch the rain when it falls and where it falls. Next question है, Which of the following districts of Jammu and Kashmir has launched Meri Awaaz portal to facilitate the restoration of water bodies? आपको बताना है वाटर बॉडीज को रेस्टोर करने के लिए जम्मू कश्मीर के किस डिस्ट्रिक्ट ने मेरी आवाज पोर्टल को लॉन्च किया। ऑप्शन है आपके पास श्रीनगर, जम्मू, किश्तवाड़ या फिर बडगाम। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट डी, बडगाम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the author of the book titled Habba Khatoon recently on famous poets of Jammu and Kashmir. आपको बताना है जम्मू कश्मीर की मशहूर शायरा हबा खातून पर हाल ही में हबा खातून नाम की किताब इनमें से किसने लिखी? ऑप्शंस है अरुंधति राय, रहमान राही, काजल सूरी या फिर तनवीर हबीब। इसका सही आंसर रहेगा पारसी काजल सूरी ने हबा खातून पर किताब लिखी हबा खातून। और दोस्तों याद रखें कि हबा खातून को दी नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर कहा जाता है, जो कि कश्मीर की बहुत मशहूर शायरा गुजरी हैं और हबा खातून यूसुफ शाह चक की बीवी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following scheme the Jammu and Kashmir government has initiated for supporting students and researchers in various fields. आपको बताना है जो स्टूडेंट है और जो रिसर्चर्स हैं उनके सपोर्ट के लिए जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने इनमें से किस स्कीम को हाल ही में लॉन्च किया। ऑप्शन है आपके पास mission Kashmir, mission youth, mission Aasman या फिर मिशन J&K. इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी मिशन यूथ। दोस्तों याद रखें कि जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स और जो रिसर्च करना चाहते हैं बहुत सारे फील्ड्स में, तो इसके लिए जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट जिसकी सदारत जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा कर रहे हैं, तो उन्होंने मिशन यूथ जो है इन स्टूडेंट्स और रिसर्च रिसर्चर्स के लिए लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है PM Narendra Modi has appreciated which village of Jammu and Kashmir on 100% COVID vaccination in recent Mann Ki Baat. आपको बताना है जून मंथ में जो मन की बात प्रोग्राम हुई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, उसमें प्रधानमंत्री मोदी ने जम्मू कश्मीर के किस विलेज की तारीफ की थी कोविड नाइन्टीन हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन के लिए? ऑप्शन है आपके पास क्रीरी, वेयान, अनखल या फिर सिथर। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी वियन, जो कि डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा का गांव है और डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा का वियन गांव इंडिया का पहला गांव बना जहां पर हंड्रेड हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन किए गए कोविड नाइन्टीन के, जिनकी एज 18 साल से ऊपर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Jammu and Kashmir lieutenant governor Manoj Sinha launched property management portal developed by which of the following. आपको बताना है जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने प्रॉपर्टी मैनेजमेंट पोर्टल को लॉन्च किया। आपको बताना है ये पोर्टल किसने बनाया है। ऑप्शन है आपके पास Jammu and Kashmir tourism department, Jammu and Kashmir lakes and waterways development authority, home ministry of India या फिर J&K housing board. इसका सही जो आंसर है वो है part D, J&K housing board. दोस्तों यहाँ पर आप ये, ये याद रखें कि ये जो पोर्टल है ये जम्मू कश्मीर में लोगों को लीज होल्ड राइट्स को आ, बहुत जल्दी और आसानी से ट्रांसफर करने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who launched Hausla, a women empowerment program in Jammu and Kashmir? आपको बताना है जम्मू कश्मीर में महिलाओं के एम्पावरमेंट के लिए, महिलाओं की डेवलपमेंट के लिए हौसला जो प्रोग्राम है किसने लॉन्च किया? ऑप्शन है आपके पास नरेंद्र मोदी, मनोज सिन्हा, अमित शाह या फिर बसीर खान। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, मनोज सिन्हा ने इस प्रोग्राम को लॉन्च किया। इस प्रोग्राम को जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने SKICC Srinagar में लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who inaugurated Sukoon, a mental health helpline initiative in Srinagar, Jammu and Kashmir? आपको बताना है जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में किसने सुकून, जो कि एक मेंटल हेल्थ हेल्पलाइन है, को इनॉग्रेट किया। ऑप्शन है आपके पास मनोज सिन्हा, पी के पॉल, अरुण कुमार और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, अरुण कुमार, जो कि चीफ सेक्रेटरी हैं, ने सुकून को इनॉग्रेट किया और इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया SDRF first battalion Kashmir ने और उनके साथ कोलैबोरेट किया मिशन यूथ J&K और टूरिज्म डिपार्टमेंट में। दोस्तों याद रखें कि ये एक 24/7 मेंटल हेल्थ हेल्पलाइन रहेगी जहां पर उन लोगों को सपोर्ट किया जाएगा, उन लोगों को असिस्टेंस दी जाएगी जो किसी भी तरह के मेंटल हेल्थ स्ट्रेस या इशू से गुजर रहे हैं। तो दोस्तों ये थे जून मंथ के टॉप करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस जम्मू कश्मीर से रिलेटेड। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर आप डेली वीडियोस अपडेट्स नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। दोस्तों मेरी चैनल को सपोर्ट करने के।